कुछ करके दिखाने कामें आई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी कुछ करके दिखाने कामें खाई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी है उसको बरोसा हो के ये दुनिया बदल देगी हर वक्त का वो टटकर मुकाबला करेगी वो काउं के धड़कन की रफ्तार तेज बना देगी उश्वाली सबका सपना वो साकार कर देगी मर्थल में जैसे गंगा आई है भवानी पत्छर में जैसे सावर आई है भवानी कुछ करके दिखाने काउं में आई है भवानी कि रोशनी अधेरे में लाई है भवानी कुछ करके दिखाने काउं में आई है भवानी कि रोशनी अधेरे में लाई है भवानी मेरी भी शादी बच्पन में ही हो गई होती अगर लड़के वाले तेहेच की मांग ना करती तेहेच की मांग? मा, तुमने मुझे पहले क्यों ने बताया? तो क्या यह सब बाते तुझे बतानी जबीरी हो जो नहीं मां? तुम मेरी जिंदगी का फैस्ता तुझा तुझा है आखिर मुझे भी तुम आलूम होना चाहिए ना कि लड़का कैसा है राजनीती की उलट फिर भी शुरू हो गई है इस गाउं में पहली बार यहां के लोग सरपंच सुक्तेव सिंग के खिलाफ आवाज उठाने की इम्मत कर रहे हैं राजन सुक्तेव वसला रख में थी तो अब मैं क्या करूँ अब इसके हालत केसी है यहालत लेकर मुझे लग रहा है यह मेरे बसका काम नहीं है यह काम महीं नहीं कर पाऊंगी जल्दी करो दक्तनी को मुला लाओ जाओ क्या बात करें मैं आओ दक्तनी को नहीं यह नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता जच्चा बच्चा दोनों की जान को खत्रा है समझते क्यों नहीं हो जल्दी करो दक्तनी को बुला लाओ नहीं मैं मैं दक्तनी को नहीं बुला सकता पुलारा ये अरे बाग्यवान तुझे तो पता है कि मैं उसे नहीं बूला सकता पैरे गादे नहीं उने वारे बंच्चे के लिए मैं नहीं जा सकता अरे सोच क्यूनिर और जाइए जाएए ज़ैने Lantani बुला लाइए जाएए रहे जाता हूं इसे बुला लाता हूं मैं है तुछ में होगा बेता हता है तुछ नहीं होगा पैरा शाथ नहीं होगा है अजिरो करा squeeze ह formats और फिस și अर्म खड़ित प्लिभी है जैसा खैश खड़िध, आसा मुट मोच्टाया की शूदए खातं़ है कि झानद राद वाद भाद, कुर दीड़ा, विन से बाद, भाद, राद, कि जना आप पार दो घूर से पर पाराद, आती हूँ अरे आप इसका कुछ भी नहीं है सब्सक्राइब बड़ी परिशानी में फस गया हूँ और आप ही हो जो मेरी मदद कर सकती हूँ क्या हुआ रखने सेबाब मेरी बीवी मेरी बाग्यवान पेट से उसे बहुत दाज हो रहा है वह बहुत तडब रही है कि इस वक्त मो और जाभी ने सकता तो मैं चाहता हूँ का अब मेरे गर Lazari आ मेरी अधा खीजिए आपकी बड़ी मधला अगी темd ऑठा Il करते है curry जुआ कि अलिएफ। अलिएफ। जुआ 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 परकोड़ा मुद्टेशले लिएफ। अलिएफ। अलिएफ। कर ताद? अजुन अजून अजूदा तो नो ज्यून अजून भी तर्फी नुटा है कर दो व्याओ जो स्वाफ़तिी २ी अजुन सोब कराओ न भी, मैं आगे हूं न अभी चंता मत भी प्रुचिया यूजू मैं कर तुझा ते मैं कहूं तुम रसे करना जिकें चंता मत करना तो कर चिलाओगे तो तुम थख जाओगी तो क डाओगी कर प्रीब मीड़ थाओगी कर दो है। लड़ित्ताब झाल कर दो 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 कर सब्सक्राइब कहां से आ रहे हो डाक्तनी के पास से मैं पूछती हूँ ये भवानी ने तुझे क्या खिला दिया है उस्य का नाम लेती हो और उसके नाम के महला जप रही हो मा तुम्हारी सोच में और भवाणी वीवे की सोच में कित्ना अंतर है तुमने हमेशा भवान दीदी को नीचा दिखाने की कोशिश की है मकर उडू ने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा बलकि तुम्हें हमेशा इज़त ही दी है वो क्या कहेगी मेरे गाउं में आकर रोटिया तोड रही है उसकी ओकाद क्या है मुझे कुछ कहने की मा जो आकाद भवान दीदी की इस गाउं में है न वो किसी की भी नहीं है सर्पन जो बड़े बड़े अफसरों को पैसा खिलाता है न इस गाउं के काम कराने के लिए वो अफसर भी भवान दीदी को सलाम करते हैं उन्हें इज़द देते हैं और इस गाव में जो अस्पतार खुल रहा है वो भी भवानी दीदी के वज़े से खुल रहा है किसी और के वज़े से नहीं रे वो तो गाह वालों को लालत दे रही है उस गाह में कोई अस्पताल नहीं बनेगा वो भी सरपंज उपदेव जीगर मरजी के बगर कभी नहीं हो सकता समधी इसलिए मैं कही रही हूँ के स्कुल से सीधे घर आया करो हाँ सरपंज के लोग बवानी के खिलाफ है उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है मा भवानी दीदी कभी किसी से डड़ती नहीं है उन्हें सब बातों का पता है क्योंकि उन्होंने हमेशा सच्छाई का और गरीबों कहीं साथ दिया है और यह जो पढ़ी लिखे लोग होते हैं न मा यह तुम कैसे बाते कर रही हो काव वालों के साथ-साथ तुम भी भवानी दीदी के बारे में इतनी घटिया बात कह सकती हो मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती चांती हो जिस भवानी दीदी के बारे में तुम इतना बुरा कहती हो इतनी घटिया बाते कहती हो उनुने तुम्हारी लिए क्या किया है? क्या किया है मेरे लिए? इस गाउं में जो अस्पताल खुल रहा है न उसमें तीन नर्सों की जरूरत थी भवानी दीदी ने सबसे पहले तुम्हारा नाम दिया हाँ, मा मा, उस अस्पताल में तुम्हें मुफ में तुम्हारे काम को सिखाया जाएगा और पगार भी कोई सौ या दो सो रुपे नहीं, डेड़ हजार रुपे होगी मा मा, तुम्हें हमेशा भवानी दीदी के बारे में बुरी बाते कहीं, उनके बारे में बुरा सोचा पर भवानी दीदी ने इन सब बातों को भुला कर तुम्हारा भला ही चाहा तुम्हें इनाम ही दिया जरा सोचो अगर तुमने उन्हें जरा से मंता भी होती जरा सा प्यार दिया होता तो पता नहीं वो हमारे लिए क्या करती पर मुझे बहुत दुख होता है मा कि मैं तुम्हारी बेटी हूँ और नहीं तुम्हारी बेटा नहीं ऐसा नहीं कहते बेटे मैंने तुम्हे और भवानी को सबन्य में बहुत गलती की है लेकिन आज पता चला कितनी महान होगी वो मा जिसकी कोक ने भवानी जैसे बेटी को जहनम दिया कमला मुझे इस देवी के पास लेचलो मैं इनके माफी मंगना चाहती हूँ मा भवानी दिदी ने तुम्हारी बातों का कभी भी बुरा नहीं माना तो फिर माफी मांगने या माफी देने का सवाल ही पैदा नहीं होता मा भवानी दिदी को कुछ नहीं चाहिए सिर्फ सिर्फ हम सब का साथ चाहिए मा जातर इस बेवी से कहो मैं हमेशा इसके साथ रहूंगी हमेशा सच मा हाँ बेटा हाँ जातर इसके साथ चाहिए हुआ जातर इसके साथ चाहिए आप जातर आप हमला आप आप क्या बात इतने उदास क्यों हो दिदी मैंने आपको बताया थे ना मुझे गड़के वाले देखने आए थे और उने मुझे पसंद भी कर लिया था और रिष्टा भी तरह करके गह थे लेकिन अभी अभी ख़बर आई कि उन्हें रिष्टा तोड़ दिया है लेकिन मैं सोचती हूँ कि जो होता है अच्छे के लिए होता है मुझे उमीद है कि अब मेरी शादी मेरे पसंद के रणके समझ सकते है अच्छा मुझे पता था तो यही पर मिलोगी अरे ना ना आ आप दलत समझ रही है मैं इधर लड़ने नहीं बलके आपकी मदद मांगने मदद में में अपनी क्या मदद कर सकती है मैं सोचती हूँ यह मेरी बेटी की शादी उसने जो लड़का पसंद किया है उससे ही हो जाए आप सच कह रही है हाँ बेटी मैं अभी बराबर समझ गई हूँ आखिर वो मेरे बेटी है इसकी पसंद मेही मेरे पसंद है अच्छ आ अब तो सुछो आपको चाय कोफी आरे ने ने कोई तकल्फ करनी के जरुवत नहीं है मुझे तमसे कुछ बात करने है वैसे बात तो बहुत थास है तुम्हारे वो कमला के बारे में मेरे कमला से बीबात यह और मैं यह भी जानती हूँ कि तुम दोने एक दुसर को बहुत पसंद करते हुए लेकिन आपको कैसे यह सब पता अरे मुझे क्या सारे गाउं को पता है कि तुम दोनों एक दुसर से शादी करने वाले बहुत लेकिन भवानी जी वो कमला के घरवालों का अरे तुम उनकी फिक्र मत करो उन्हें मैं समझा लोंगी तुम बताओ अभी आपको सब पता है तो मैं तयार हूं शादी के लिए बेरी गुद मैं काम करती हूं कमला के माबाब से बात कर लेती हूं शादी का सारा इंतिजाम भी करवा देती हूं मगर तुम अपनी तरफ से पूरी तयारी रहती है जैसा आप ठीक सुमें अच्छा में चलूँ और शादी हूं और शादी हूं और शादी हूं माँ मैं आपको किसी से मिलाना चाहती है नमस्ते माजी नमस्ते बेठो बेटे ये अशोक है न स्कूल का मास्तर लेकिन आपको कैसे मालूम कि ये अशोक जी मुझे सुसिलाताय ने बताया उन्होंने तुम दोनों को एक साथ स्कूल से जाते हुए देखा था और बता रही थी कि अगर कमला की शादी अशोक से हो जाए तो दोनों की जोड़ी बहुत ही प्यारी लगेगी दरसल माजी मैं इसी सिलसले में आपसे मिलने आया हूँ मैं कमला से शादी करना चाहता हूँ अगर आपकी इजाज़त हो तो मगर बेटे तुम हो शहर के रहने वाले और गाउं की लड़की के साथ कैसे जिनकी बिता पाऊगी माजी आप शहर और गाउं के लोगों में इतना अंतर क्यों समझती हो वहाँ भी तो इंसानी बसते है और वैसे भी कमला अपने बारे में मुझे सब कुछ बता चुकी है माजी कुछ लोग दहेज के कितने लालची होते हैं पैसो के पीछे कितने भागते हैं उन्हें तो ये भी पता नहीं होता कि उनका असली सुप इस चीज में है ये तो ठीक है बेटे मैं भी कमला की शादी के बार में बहुत जिंती थी मगर आज तुमें देखकर ऐसा लग रहा है कि मेरे बेटी की जिनगी अभी सबर जाएगी अच्छा माजू अब मैं चलू नमस्ते अरे बच्ची तु इधर क्यों खड़ी हो आजाओ मेरे पास अब तो मेरी सारी चिंताये दूर हो गई खुश रहो बेटी खुश रहो बहुत खुश रहो कर दो मेरे च्छा ख्रोंड़ को जो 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 कर दो झात है कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल बचाव आपाव। तरस्वती ये दिन में दो बार अपने बच्चे को पिला देगा और देखो जब उसे दूद पिलाओने तो आप पादी डाल पर और तो नहों तो देखो दीदी आप अस्पताल तो बना रही है तो गाओं के लोगों का तो इलाज होई जाएगा लेजबी जी मरीज की हलत भूत खराब हो जाएगी उनको तो अस्पताल में कुछरिनों के लिए रहना पड़े गा न जार्स्वति आस्पताल इसी तो बनाय जा रहा है जो गंबीर मरीज हों उनकी अछ्छी तरह देखभालerson के लेकिन लेकिन विबी जो मरीज बहुत बूर से तो उनके खाने पीने का इंतिसाम और दोख परेशानी नहीं होगा in वारी बश Cyber को कैसे पता कि मरीज को किस तारी का आब चाहिए न की रूंड में खढ़त झालमने होगा हो और पहल भी मिलता है दम मंत्या कि अरक्रेश झाली होती है महापएंच अच्चा बच्चा स्वास्त केंद्र भी जहां से आपको यह पता चलता है कि आपके पेट में जो बच्चा बल रहा है ौ कितना स्वयस्त है उसका विकास कैसे हो रहा है उसे कोई परिशानी तो नहीं है तूह रहे.. इतना सब कुछ बताए जाता है तो तो आप अपना होस्पतार जल्दी ही बनवाईए मैं जल्दी ही अपना दूसरा बच्चा आपकी देखरेक में पैदा करूंगी नहीं सरसाथी, प्लीज, अभी नहीं अभी तुमको पहला बच्चा हुआ है ना पहले उसकी पूरी तरह से देखरेक करो उसे अच्छे संस्कार दो, अच्छी शिक्षा दो पात साल के बाद कम से कम अपना दूसरा बच्चा पैदा करना चीक है? अब मैं सामुह मज गई हूँ मेरा अब एक ही बेटा होगा उसे में बहुत बढ़ाऊंगी और बहुत बढ़ा आदमी बनाऊंगी आपनी तरह और जो लोगों की सेवा करेगा हाँ क्याबाश चलो, मैं चलती हूँ ठीक है अपने बेटे को मेरा प्यार देना हाँ हाँ तरस्ती भी ना बच्पना नहीं जाएगा उसका आई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी कुछ करके दिखाने गाउं में आई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी है उसको बरोसा हो के ये दुनिया बदल देगी हर वक्त का वो टटकर मुकाबला करेगी वो काउं के धड़कन की रफ्कार तेज बना देगी खुश्वाली सब का सपना वो साकार कर देगी मर्थल में जैसे गंगा आई है भवानी पत्छड में जैसे सावर आई है भवानी कुछ करके दिखाने कामे आई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी कुछ करके दिखाने कामे आई है भवानी इक रोशनी अधेरे में लाई है भवानी झाल झाल